चामोर्शी हरनघाट जो nagpur के चंद्रपुर का निकटतम मार्ग है, हरनघाट पुल से चामोर्शी तक राज्य मार्ग 370 पर चामोर्शी से घोट तक हरनघाट पुल से चामोर्शी तक सड़क पर कल रात से पानी भर गया है।
नागरिकों ने अब लोक निर्माण विभाग के कामकाज पर ही सवालिया निशान खड़ा कर दिया है। पिछले कुछ दिनों से लगातार बारिश के कारण तालुका में सड़क पर देरी हुई, लेकिन 23 जुलाई को हरनघाट पुल से चामोर्शी तक 15 किलोमीटर भीड़भाड़ के कारण स्टेट हाईवे पर निचले इलाकों में कई जगह पानी बह रहा था, जो कुछ ही दूरी पर है, इसलिए कई जगह बड़े-बड़े गड्ढे हो गए हैं। लोक निर्माण विभाग ने पिछले 10-15 वर्षों में इस सड़क पर कोई काम नहीं किया है। हालांकि रात से हो रही 230 मिलीमीटर बारिश के कारण इस सड़क की स्थिति दयनीय हो गई है और वाहन मालिकों और आम नागरिकों की ओर से यह राय व्यक्त की जा रही है कि लोक निर्माण विभाग इस ओर आंखें मूंद रहा है। मूल हरनघाट से चामोर्शी 27 किलोमीटर है। सड़क को राष्ट्रीय राजमार्ग से जोड़ने की कई बार मांग की गई, लेकिन सरकार और जिला प्रशासन ने इस पर ध्यान नहीं दिया, इसलिए यह सड़क बदहाल हो गई है। कोननसारी से जामगिरी तक तालुका कृष्णा नगर रोड प्रागीमा 9 चामोर्शी मरकड़ा देव हरनघाट रोड प्रागीमा 37 भेंडाला बोरी जयरामपुर अन्ना खोड़ा प्रगीमा 17 तलेढ़ी आमगांव महल भातभीड़ी घोट स्टेट रोड 381 भातभीड़ी घोट रेगड़ी कसनसुर रेस गांव में 380 सड़कें पानी में आ गई हैं और गड्ढों से सड़कों की हालत खस्ता है। इसके लिए सरकार को बाढ़ राहत कार्यक्रम के तहत हरनघाट पुल से चामोर्शी तक इन सड़कों को प्राथमिकता देनी चाहिए और अन्य बाढ़ से क्षतिग्रस्त सड़कों को आम नागरिकों से तुरंत स्वीकृत और फिर से रूट किया जाना चाहिए। चामोर्शी से INBCN NEWS के लिए बबन वडेट्टीवार की रिपोर्ट।